क्या आप हमेशा से बेचैन रहते हैं कि परिवार में कुछ दुर्घटना ना घटे, कुछ अघटन ना घटे, कोई लंबे समय से कोई परिजन आपके परिवार में बीमार है? आप हमेशा एंजाइटी और स्ट्रेस में रहते हैं कि सब कुछ ठीक ठाक से हो, मेंटल क्लैरिटी नहीं है, बहुत बेचैनी सी रहती है, कोई ना कोई कुछ ना कुछ बीमारी हमेशा से घर में है, कोई ठीक हो रहा है तो दूसरा बीमार पड़ रहा है, ऐसी कुछ वाइब्स हैं। तो देखिए आज का व्लॉग। तो आज God of medicine, God of Ayurveda, physicians of God and incarnation of Lord Vishnu और इनका the most powerful healing mantra और उसका मीनिंग और एक बहुत ही गोल्डन टिप के साथ व्लॉग शुरू करती हूँ। Welcome and welcome back to your channel
Love and Light with Mala.
Hi everyone, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत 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 खुश और मजे में होंगे। मैं भी यहाँ फिट एंड फाइन। तो आज का व्लॉग है बहुत ज्यादा स्पेशल क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ ऐसे एक मंत्र को शेयर करूंगी जो कि बहुत ही ज्यादा इफेक्टिव है फॉर एनी क्रॉनिक इलनेस, या आप किसी एंजाइटी में रहते हैं कि आपके परिवार का कोई सदस्य जो है बहुत लंबे बीमारी से जूझ रहा है, या आपके मन में कुछ डर है कि कहीं ऐसा कुछ खराब या अनसर्टेनिटी, कोई पीड़ा का आपके मन में सदैव डर रहता है कि ऐसा कुछ मेरे परिवार के साथ ना हो, ऐसा कुछ एक्सीडेंट मेरे परिवार में ना हो, या ऐसा कुछ दुर्घटना से मेरे परिवार को जूझना ना पड़े। तो ऐसा कोई डर अगर आपके मन में बेचैनी क्रिएट करता है, आप बहुत बेचैन रहते हो, ये वाला मंत्र बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है जो कि मेरे घर में इसकी वाइब्रेशंस रोज मैं क्रिएट करती हूँ। Either I play it in YouTube और I chant it without fail. Specially during corona times, during Covid times, इस मंत्र का उच्चारण जिन जिन को मैंने बोला है, जिन्होंने किया है, उनको बहुत बेनिफिट हुआ है। स्पेशली मी, कोविड टाइम्स में कितना कुछ सुनाई दे रहा था, बट इस मंत्र ने सदैव मेरी रक्षा की है। तो आज जो मैं मंत्र आपसे शेयर कर रही हूँ, सबसे पहले उस मंत्र से एसोसिएटेड जो गॉड हैं आप उनको देखिए। देखिए, ये है भगवान dhanvantari, lord Dhanwantari. इनका जो आइडल जिनके पास नहीं है, not to worry, आप लोग आराम से गूगल में निकालिए। मैं गूगल में पिक्चर भी आपको दिखाती हूँ। This is lord Dhanwantari. जिनके पास जो ऐसा ये आइडल ले सकते हैं बहुत अच्छी बात है, जो नहीं ले सकते कोई बात नहीं। भगवान जो है वो भक्ति देखते हैं, चाहे वो पेपर में आप ले या आइडल ले, it's all the same. ये ना मेरी काशी की मूर्ति, हम लोग बनारस जब गए थे वहां से मैंने लिया था, माँ अन्नपूर्णा के मंदिर के सामने से। देखिए इनके इस तरीके से चार हाथ हैं, और एक में इनका healing हर्ब्स इन्होंने पकड़ा हुआ है, एक में ये जो अमृत कलश है वो है, एक में जो सुदर्शन चक्र है और एक में कुछ स्क्रिप्चर है। इनकी स्टोरी कम ज्यादा सभी को मालूम होगी। तो जब समुद्र मंथन हुआ था, as we all know, between the asuras and the devas, और मंदार पर्वत के ऊपर जो ये मंथन हुआ था और सर्पेंट वासुकी को उन्होंने चर्निंग के लिए ये किया था, ये सब हमको मालूम है स्टोरी। तो जैसे जैसे मंथन होता गया, कुछ कुछ निकलता गया। सबसे पहले जो वो हलाहल जो विष था जिनको कि शिव ने लिया और नीलकंठ कहलाए, उस तरीके से बहुत कुछ निकला। तो जब चर्निंग हो रही थी तो कहा जाता है कि दूध का जो सागर था वहां से dhanvantari देव की जो है वो निकले, ठीक है। और इनके हाथ में जो था ये अमृत कलश था, अम्ब्रोसिया जिनको बोला जाता है, divine nectar. He was young and strongly built. His chest was very broad and his complexion bluish black. He had strong arms. He was clad in bright yellow. His curly hair was anointed with oil and he wore a shining earrings made of pearl. As he emerged, he was holding a conch, leeches, healing herbs, a chakra, and along with that, he was holding Amrit Kalasha, for which we call him Sudha Pani, carrying nectar. As he is said to be the incarnation of Lord Vishnu, तो इनके हाथ में चक्र भी था। जो देखिए ये पॉट दिख रहा है आपको, ये देखिए, ये जो कहानी मैंने आपको बताई कि इनका उत्थान कैसे हुआ, एक छोटी सी एक स्टोरी है। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने इसको रखना कैसे है, then I will go to the mantra. अगर आप गूगल से फोटो कर रहे हैं तो उसको आप एक लाल कपड़ा बिछाइएगा या पीला कपड़ा भी बिछा सकते हैं, उसके ऊपर मूर्ति को या फोटो को एक कार्डबोर्ड में करके उसको आप उस लाल कपड़े के ऊपर या पीले कपड़े के ऊपर विराजमान करिए। उसके बाद आपने मैंडेटरी इनके सामने एक छोटा सा अमृत कलश रखना है। एक छोटा सा अमृत कलश इन the sense एक कलश में पानी भर के रखना है। अच्छा, ये जो आप कलश रखेंगे it should be of copper, ठीक है। dhanvantari जी के सामने ये कलश में मैं पानी भर के रख देती हूँ। जब ये पानी कम होता जाए तब आप इसको फिर से फिलअप कर सकते हैं। कभी कभी इस पानी की बूंदे आप छीटा आप अपने घर में स्प्रिंकल कर सकते हैं। If anyone is suffering from a chronic illness, you can just sprinkle little bit of water on his or her head, जो भी पेशेंट है। तो ये तो हो गई आपने किस तरीके से मूर्ति को विराजमान करनी है और सामने क्या रखना है, ठीक है। अब चलते हैं इनके मंत्र के बारे में मैं बताती हूँ और उसका मीनिंग एज यूजुअल आप लोगों को मालूम है, माला जो भी मंत्र आप लोगों से शेयर करती है वो उसका मीनिंग भी जरूर बताती है। मीनिंग को जान लेने से ना मंत्र के साथ एसोसिएट होने में या जुड़ने में बहुत आसानी होती है। अच्छा, अब आप मंत्र सुन लीजिए।
Dhanvantari mantra.
ओम नमो भगवते महासुदर्शनाय वासुदेवाय धन्वंतराय अमृत कलशहस्ताय सर्वभय विनाशाय सर्वरोग निवारणाय त्रिलोकपथये त्रिलोकनाथाय श्री महाविष्णु स्वरूप श्री dhanvantari स्वरूप श्री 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 औषध चक्र नारायणाय नमः। इसका मीनिंग, परम भगवान को जिन्हें सुदर्शन वासुदेव dhanvantari कहते हैं, जो अमृत कलश लिए हैं, सर्व भयनाशक हैं, सर्व रोग नाश करते हैं, तीनों लोक के स्वामी हैं और उनका निर्वाह करने वाले हैं, उन विष्णु स्वरूप dhanvantari को सादर नमन है। ये है dhanvantari mantra की महिमा और उसका मीनिंग भी मैंने आपको बता दिया है so that you can relate. Yes, जब भी कोई मंत्रोच्चारण करते हैं, जैसे मैंने बताया है, फायर एलिमेंट को जरूर से अपने पास रखिए। दीप प्रज्वलित करके ही कोई मंत्र जब आप पढ़ते हैं एंड ग्रैटिट्यूड के साथ पहले, तो वो मंत्र उच्चारण बहुत इफेक्टिव बन जाता है। ठीक है, इस मंत्र को the most powerful healing mantra भी कहा जाता है। जब इस मंत्र का आप उच्चारण करते हैं, जैसे मैंने किया है, आप करेंगे, तो बोलते हैं इस मंत्र की जो डिवाइन एनर्जीज है ना, वो आपके शरीर में, आपके mind, body, soul, it starts working with a healing touch. आप खुद महसूस करोगे। अच्छा, अब जो है एक बहुत बड़ी tip इस मंत्र के हवाले, वो ये है, इस मंत्र को और ज्यादा इफेक्टिव और आपके लिए बहुत ज्यादा बेनिफिशियल बनाने के लिए आप एक काम जरूर से करिएगा। Those who are needy, those who are poor people, जब जहां पे आप चैरिटी करते हैं, दवाई चैरिटी करिए। दवाई हुआ, then Dettol की शीशी या बैंडेड या बैंडेज या ग्लूकॉन डी। मैं एक बात बताती हूँ, जहां जब हम लोग पहले बॉम्बे में रहते थे, गर्मियों में इलेक्ट्रॉन, ग्लूकॉन डी और ORS के packets I used to give. तो ये है आज का महा रामबाण tip एज I से और ब्रह्मास्त्र टिप। तो ये भी जरूर से करिएगा एंड I hope आपको ये जो हाईली प्रोटेक्टिव mantra lord Dhanwantari के बारे में जो कुछ आज हमारी बातें हुई आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को जरूर से दीजिए लाइक, और हाँ, इस वीडियो के लिंक को जरूर से अपने अपनों में, फ्रेंड्स के फ्रेंड्स को, कजन्स के कजन्स को, रिलेटिव्स को, अपने दोस्तों के सर्कल में जरूर से लिंक को शेयर करिए, सो that इस मंत्र की महिमा हर किसी पे इसकी ब्लेसिंग्स हो। ओके, और व्यूअर्स आप लोग करिए subscribe. Yes, do comment me on this video कि आप लोग इस मंत्र का उच्चारण कल से ही स्टार्ट करने वाले हैं। रादर जब आप ये सुनेंगे तभी से आप इसको लिखिए या गूगल से डाउनलोड करके एक फोटो लाकर आप ऐसा करने वाले हैं। तो इस वीडियो के कमेंट में जरूर लिखिएगा कि yes Mala, we are going to do this mantra also. तो I hope मेरे जो भी मैंने मंत्रा अभी तक आपको शेयर किए हैं उस कलेक्शन में ये वाला मंत्रा भी आप जरूर से ऐड करोगे और बिल्कुल से इसको चैंट करिए, इसको उच्चारण करिए विद ऑनेस्ट इंटेंशन जिसके लिए आप अगर प्रॉक्सी chanting कर रहे हैं या अपने लिए कर रहे हैं, अपने फैमिली के लिए कर रहे हैं, ज़रूर से करिए। और साथ में जो मैंने वो टिप बोला है उसको भी करिए, देखिए फिर कैसे बेनिफिट आपको खुद ही महसूस होगा। तो अब भगवान dhanvantari को अपने यहाँ पे लेकर, ताकि उनकी ब्लेसिंग्स मेरे सारे व्यूअर्स को मिले, जो भी रोग से जूझ रहे हैं, क्रॉनिक पीड़ा में से जूझ रहे हैं, सबको राहत मिले, सबको इनकी ब्लेसिंग्स मिले। अब इस प्यारी सी बात के साथ लेती हूँ विदा, मिलूंगी अगले कोई और इंफॉर्मेटिव व्लॉग के साथ। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए और ये स्वस्थ रहिए। जान है तो जहान है, हेल्थ is wealth. तो चलती हूँ अब, जाने से पहले फिर वही बात, पहले अपने लाइफ में लव एंड लाइट बिखेरिए, फिर दूसरों के लाइफ में। चल then tata, bye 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 bye. Love and light with Mala. खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, तंदुरुस्त रहिए। On the day of Dhanteras, we celebrate the birthday of Lord Dhanwantari और स्पेशली जो आज मंत्र मैंने बताया है उसको आप उस दिन उच्चारण करेंगे तो और ज्यादा उस मंत्र उच्चारण का जो इफेक्ट है आप पे ब्लेसिंग्स बन के बरसेगा।